मनोज कमपर्टेटिव कलासेस के योटूब चैनल में मैं आपका तह दिल से स्वागत करता हूँ चले दोस्तों आज जो है अथारववेद से समंधित वीडियो है इससे पाहले जो है हम वेद का तीन वीडियो दे चुके हैं रिगवेद उसमें वेद का बेसिक ज्ञान भी है और उसके बाद साम वेद उसके बाद ये जो है आपका आखरी यानि चौता वीडियो है अथरव बेद से समंधित बहुत महत्पोन जानकारिया हम इस वीडियो में देंगे तो पिर्पया करके आप इस वीडियो के लाश्ट तक बने रहिएगा तो चलिए इस वीडियो को हमा स्टार्ट करते हैं ध्यान दिजेगा अथरव बेद यह जो है सबसे नया बेद है सबसे प्रवाना बेद हम आपको बता चुके हैं वीडियो को का जाता है यह सबसे नया बेद है कौन बेद तो अथरव बेद ठीक है अथरव बेद को ब्रह्म बेद भी कहते हैं क्या कहते हैं ब्रह्म बेद अधरवेद को और क्या कहते हैं तो ब्रह्मवेद भी कहते हैं यह जबसे नयावेद है अधरवा नामक रिशी के नाम पर इस वेद का नाम अधरवेद पुड़ा, ठीक है किस कौन सा रिष्षी के नाम पर अथरवा नामक रिष्षी के नाम पर इस बेद का नाम अथरो बेद पड़ा आगे देखीगा इससे तंत्र मंत्र जादू टोना प्रेम बिवा आदी का जानकारी मिलता है इसी तरह का चीज जो है जानकारी मिलता है इस बेद शी अथरो बेद में 20 अध्याय हैं आगे देखीगा मगध का सरवपर्थम उलेक जो है अथरो बेद में मिलता है किश बेद में अथरो बेद में तो डारेक को सर आप से पूछ सकता है कि मगध का उलेक जो है सरवपर्थम कहां से मिलता है तो आपका अंसर होता है अथरो बेद से अथर उबेद में सभा और समीति को परजापती की दो पुत्रियां कहा गया है। अथर उबेद में बताया गया है तो इसका अंसर होगा क्या अथर उबेद जो सबसे नयावेद है। परिचित का उलेख मिलता है जिन्हें मिर्तिव लोग का देवता बताया गया है। तो कुरू की राजा परिचित का उलेख जो है अथर उबेद से मिलता है और ये कुरू की राजा परिचित को यानि मिर्तिव लोग का देवता बताया गया है। आगे देखेगा अथर उबेद का उपवेद कौन है तो सिल्पवेद ये उपवेद जो है बहुत महतोपुन है चार उबेद का लगलक उपवेद है। तो अथर उबेद का उपवेद कौन है तो सिल्पवेद है। आगे देखेगा अथर उबेद का एक मात्र ब्रहमन गरंथ है वो है गोपत ब्रहमन गरंथ गोपत ब्रहमन गरंथ अथर उबेद का एक मात्र ब्रहमन गरंथ कौन है तो गोपत ब्रहमन गरंथ है। अब देखिए कासी का प्राचिन्तम उलेख जो है अथरवेद से मिलता है। अब देखिएगा फिर से एक बार तो अथरवेद यह जो है सबसे नया वेद है। इसको ब्रह्म वेद भी कहते हैं। जनकारी किस वेद से तो साम वेद से उसी तरह से पूछेगा यहां पे ठीक है। तो अथरवेद में 20 अध्याय हैं। 731 सुक्त हैं और 6000 मंत्र हैं। किस में तो अथरवेद में। आप देखिएगा मगद का सरवपर्थम उलेख जो है किस वेद में मिलता है। अथरवेद में मिलता है। तो सभा और समीती की दो अथरवेद में कहा गया है। अथरवेद पढ़ने वाले भ्रहमन को ब्रहमा कहते हैं। अथरवेद में कूरू के राजा परिशित का उलेख किया गया है। जिन्हें मिर्थी लोग का देवता बताया गया। आगे दिखें अथरवेद का उपवेद है कौन, तो सिल्पवेद। अथरवेद का उपवेद कौन है तो सिल्पवेद है और अथरवेद का एक मातर ब्रहमन गरंथ कौन है तो गोपत ब्रहमन गरंथ है आगे दिखेगा कासी का प्राचिंतम उलेख जो है अथरवेद से मिलता है कासी का प्राचिंतम उलेख अथरवेद से मिलता है अथरवेद का फार्ची में अनुवाद जो है इबराहेम शरहिंदी ने किया था इबराहेम शरहिंदी ने किया था तो चरिए इस वीडियो के लास्ट में आप से एक कोशन पूछते हैं उसको आपका जवाब जो है कमेंट बॉक्स में देना है तो ध्यान से सुनिएगा कोशन सबसी सबसी बड़ा ब्रह्मन ग्रंथ सबसी बड़ा ब्रह्मन ग्रंथ कौन है वो आपको बताना है ठीक है यानि कौन है यह आपको बताना है ठीक है सबसी बड़ा ब्रह्मन ग्रंथ कौन है यह आपको कमेंट बॉक्स में बताना है तो चलिए आज पर इतना ही अगर ये वीडियो पसंद आया तो आप लाइक, कमेंट, सेर जरूर करें आज पर इतना ही जैहिन, जैवा, पल ने मातूँ असके इंसोट कीजिएगा, कर लिजी